Hello everyone, इस स्रीज में देखेंगे हम अपने सारे previous here question papers के solution, set wise solution रहेगा, इसलिए आप सारे sets को एक एक करके देखेगा, तो चलिए शुरू करते हैं हमारा पहला question क्या है, who among the following won the best music director award at the 67th national film award ceremony, तो जो 67th national film award ceremony हुआ था, इसमें best music director का award किसको मिला था, ये मिला था, D. Iman को, किसको मिला था, ये मिला था, D. Iman को 67th national film award की बात कर रहा है ये अभी जो latest हुआ है, वो कौन सा हुआ था, वो 2023 में हुआ था, कौन सा 68th national film award, इससे अपने question आएंगे, तो हम बढ़ लेखते हैं आपने 2023 के 68th national film award, इसमें अगर देखा जाए, केटेगरी कौन सी है, best feature film की, इसका winner कौन रहा है, इसका winner रहा है, rocket tree movie, तो best feature film का award किसको मिला है यह मिला है, rocket tree movie को, ठीक है, अगर बात किया जब best director का award, तो यह मिला है किसको, निखिल महाजन को award मिला है, कौन सी movie के लिए, गोदावरी के लिए, अगर बात किया जाए, best actor का, तो यह मिला अलु अर्जुन को, कौन सी movie के लिए, पुस्पा के लिए, अगर बात किया जाए बेस्ट पॉपुलर फिल्म प्रोवाइडिंग होलसम एंटर्टेन्मेंट इसका एवाड मिला है ट्रिपल आर मुवी को बेस्ट एक्ट्रेस की बात किया जाए तो ये मिला आलिया भट को कौन सी मुवी के लिए मिला था देवी स्री प्रसाद को और कौन सी मुवी के लिए दिया गया है पुस्पा के लिए बेस्ट हिंदी फिल्म की बात की जाए तो ये सरदार उधम को मिला और नर्गिस्तत अवार्ड फॉर बेस्ट फिचर फिल्म और नेशनल इंटिग्रेशन ये भी एक इंपॉर्टेंट केटेगरी हो जाता है तो ये मिला किसको कस्मीर फाइस को बढ़ते हैं अगले कोश्शन की तरफ अगला कोश्शन है कोश्शन नमबर टू क्या कहता है iter Ayos Arc नमबर टू इन एस आर नोन एज नार्रो मनी मरी में क्लासिफाइड है ये नignsनार्र्पनी और ब्रोड्र्पनी होता क्या है अपनी economy में money supply को miser करता है यह बताता है कि economy में कितना पैसा available है transaction के लिए ठीक है transaction के लिए कितना पैसा available है ठीक है या फिर public के पास कितना पैसा use हो रहा है किस चीज़ के लिए medium of exchange के लिए कितना पैसा use हो रहा है medium of exchange के लिए अपने economy में कितना पैसा यूज हो रहा है अब अगर बात की जाए M1 की तो M1 होता क्या है M1 होता है जो भी currency जो भी currency है in the forms of notes हो या फिर points हो तिक है public के पास plus commercial bank के पास जो demand deposit होता है किसके पास होता है demand deposit होता है commercial banks के पास इनका जो collection होता है वो क्या कहलाता है M1 कहलाता है बात की जाए अगर M2 की M2 क्या होता है M2 होता है M1 plus post office savings banks के पास किसके पास post office savings banks के पास जो भी saving deposit है ठीक है जो भी savings deposit है इनका collection क्या कहलाता है M2 अगर बात की जाए M3 की M3 हो जाता है जो भी currency circulation में है जो भी currency in circulation currency in circulation plus demand deposit with commercial banks demand deposit और plus time deposit plus time deposit with commercial banks इनका collection क्या कहलाता है M3 हो जाता है अगर बात की जाए M4 की M4 होता है M3 plus post office savings banks के पास post office savings banks के पास जो भी savings deposit है इनका collection क्या कहलाएगा M4 कहलाएगा तो हम जाने M1, M2, M3, M4 सब के बारे में अगर बात की जाए narrow money की यह अपना M1 और M2 यह दोनों क्या होते है narrow money होते है तो अपने question का answer मिल गया narrow money क्या है M1 और M2 are known as narrow money बढ़ते हैं हम अपने अगले question की तरफ Question number 3 यह क्या कह रहा है समुद्र गुप्ताज मदर belong to which of the following gun तो समुद्र गुप्त की मदर कौन से गन से बिलॉंग करती थी तो यह बिलॉंग करती थी लिच्छवी गन से कौन से लिच्छवी गन से तो अपना option 2 इसका correct answer है अगर बात की जाए समुद्र गुप्त के family की तो इनके father का नाम था चंद्र गुप्त first और इनकी मदर का क्या नाम था कुमारा देवी और यह जो कुमारा देवी है यही थी लिच्छवी डाइनेस्टी से किस से लिच्छवी गन से अब अगर गुप्ता डाइनेस्टी की बात की जाए तो गुप्ता डाइनेस्टी का founder कौन है गुप्ता डाइनेस्टी के founder थी स्री गुप्त कौन था स्री गुप्त इसके founder रहे है और इसका जो last ruler रहा है last ruler की अगर बात की जाए तो विश्नु गुप्त विश्नु गुप् इंडियन हिस्ट्री नीछ टो ये गुपता डाइनिस्टी को हम लोग क्या करते हैं गोल्डन पिरड़ अपThat इंडियन हिस्ट्री तो पद्म सुब्रमन्यम किस dance form से बिलॉंग करती थी उसकी exponent थी तो ये है भारत नाट्यम अपना option 2 इसका correct आंसर है भारत नाट्यम कि ये क्या थी ये एक scholar थी और researcher थी जिन्होंने नएने techniques लाये थे किसमें भारत नाट्यम में इसलिए इनको भारत नाट्यम के वज़े से इन कि नवा जा गया है ठीक है इनको डॉक्टर की उपाधी भी मिली हुए दॉक्टर पद्म सुब्रमन्यम इस इनसे रिलेटेड एक question हमने पहले slides में पड़ा था बढ़ते है अपने अगले question की तरह question number 5 क्या कहता है the crust is the earth's outermost layer that is less than what percent of earth by mass with oceanic crust and continental crust often consisting of more falsic rocks तो हम देख सकते हैं अपने side वाले diagram में कि क्या बता रहा है कि जो अपना earth's crust है यह अपना outermost layer है अपने surface का outermost layer है earth's crust और यह अपने total mass के यह अपना total mass है यहां से यहां तक उसका बहुत छोटा percentage है यह होता है कितना यह होता है एक percent total mass का एक percent होता है यह question पूछा है तो अपना answer हो जाएगा option two that is one percent यह है कहां यह अपना lithospheric mental है यह हम देख सकते हैं यह अपना lithospheric mental दिखाया गया है इसमें जो यह अपना अपर पार्ट है यह oceanic crust देख सकते हैं यह oceanic crust और यह continental crust है ठीक है अगर बात के यह continental crust की तो यह लगवा continental crust पे 35 km तक है और अगर oceanic crust की बात की जाए तो यह महज 5 km तक है बढ़ते हैं अपने अगले question की तरफ अगला question है question number 6 यह क्या पूछ रहा है which of the following jurisdiction of the supreme court allows it to settle disputes between the center and state and amongst states तो जो center और state की बीच में disputes होते हैं या फिर state के बीच में disputes होते हैं disputes supreme court के किस jurisdiction में आता है तो यह आ जाता है supreme court के original jurisdiction में किस में आता है अपना option 4 है original jurisdiction अगर बात किया जाए original jurisdiction तो यह किस article में mention है यह है article number 131 में अगर बात किया जाए appellate jurisdiction की तो appellate jurisdiction है अपना article number 132 में अगर बात की जाए advisory की advisory है article number 143 में बढ़ते हैं हम अपने अगले question की तरफ अगला question क्या है cells of meristematic tissues like what तो जो cells होती है इसकी उनमें कमी होती है किसकी vacuoles की तो अपना option 2 जो है इसका correct answer हो जाएगा question number 8 the upper portion of the mental is called यह हम देख सकते हैं यह अपना mental है ठीक है और इसका जो अपर portion है यह portion यह क्या है इस question का correct answer हो जाएगा एक weaker layer होता है आगला question है question number 9 यह क्या कह रहा है गुरूपुरुनिमा of festivals celebrated by Hindus छेंदुज जैंस एंड बुद्धिश्ट इन इंडिया फॉस इन वीच मंत ओक हिंदु कैलेंडर तो जो पूरु पूर्णिमा है जो हिंदु सेलिब्रेट करते हैं वो इंडियन कैलेंडर में कौन से मंत में आता है तो यह आता है अशाड में अपना ओप्शन फूर इसका करे यह देख सकते हैं, मैं यह साइड में table डाल लिया हूँ, जिससे आपको बाकी सारे months clear हो जाए, बढ़ते हैं अगले question की तरफ, अगला question है question number 10, in May 2022, the interstate council which works to promote and support cooperative federalism in the country has been reconstituted, who will be the chairman of this council, तो यह अपना current affairs का ही question है, इस council का chairman कौन है, इस council की chairman है, the prime minister of India, that is option number 3, इसमें एक term यूज किया गया है, cooperative federalism का, अब अगर बात किया जाए, यह cooperative federalism का, तो यह cooperative federalism होता क्या है, यह cooperative federalism होता है, जो center और state के बीच में, union और state के बीच में जो relations हैं, उनको उस relation के साथ किसी भी issues पे, या variety of issues पे, variety of programs पे, जो साथ में मिलकर काम करते हैं, वो होता है, cooperative federalism, वैसे ही अगर interstate council की बात की जा है, तो interstate council क्या है, यह सरकारिया commission के द्वारा, यह किसके द्वारा, सरकारिया commission के द्वारा, अपने constitution में add किया गया था, interstate council, जिससे union और state के बीच में, किसी भी programs में, उनकी साथिदारी बनी रहा है, और smoothly काम हो, अपना अगला question है, question number 11, which of the following festival is mainly celebrated in अरुनाचल प्रदेश, अरुनाचल प्रदेश में कौन सा festival है, जो mainly celebrate होता है, इन options में से, तो solung festival, option number 4, तो solung festival जो है, अरुनाचल प्रदेश में mainly celebrate होता है, इन options में से, अगर बात की जाए solung festival की, तो ये celebrate कब होता है, solung festival celebrate होता है, September में, 1st September को ये celebrate किया आता है, हर साल अरुनाचल प्रदेश में, question number 12, ये क्या पूछ रहा है, the poverty ratio has declined to what percent in 2011-12 in urban India, तो 2011-12 में, urban India में poverty ratio कितना decline हुआ था, तो ये decline हुआ था, 26.4%, कितना हुआ था, 26.4%, question है, at which of the following places was the FIFA Men's World Cup held in 2018, तो 2018 में जो FIFA Men's World Cup था, ये कहां हुआ था, ये हुआ था, रशिया में, 2018 के बाद अभी जो latest हुआ है, वो अपना 2022 में हुआ है, और ये कहां हुआ है, ये हुआ है, कतर में, अपने को question अभी latest वाले से ही पूछेगा, तो अगर बात किया जएक कतर में हुआ है, और इसका winner कौन था, इसका winner, इसकी winner team रही है, अर्जेंटीना, कौन रहा है, अर्जेंटीना इसकी winner रही है, और इसका जो runner-up रहा है, 2022 FIFA का runner-up, वो रही है, France, runner-up France रहा है, इसमें best player award किसको मिला, इसमें best player दिया गया, लियोनेल मेसी को, किसको दिया गया, लियोनेल मेसी को, अर्जेंटीना के player है, बेस्ट young player की बात किया जाए, बेस्ट young player, तो ये दिया गया, एंजो fernandez को, किसको दिया गया, एंजो fernandez, अगर बात किया जाए, बेस्ट गोल कीपर का, बेस्ट गोल कीपर, तो बेस्ट गोल कीपर का award दिया गया है, एंजी, लियानो, मार्टिनेज, फ्रॉम अर्जेंटीना, अपने से ये भी पूछ सकता है, कि 2026, जो next अपना फीफा है, 2026, ये कहां होगा, तो ये होना है, कहां, ये तीन कंट्रीज मिलके इसको कराएंगी, कंड़क्टर आएंगी, कैनड़ा, मैक्सिको, और यूएस, ये तीन कंट्रीज इसको मिलके, 2026 का फीफा कंड़क्टर आएंगी, बढ़ते हैं हम अपने अगले कोशन की तरफ, अगला कोशन है, कोशन नुबर 14, क्या कहा है, इन विच येर, जेम्स मिल पब्लिश्ट अ मैसिव त्री वॉल्यम वर्क, अ हिस्ट्री ओफ ब्रिटिस इंडिया, तो कौन से येर में, जेम्स मिल ने, अ हिस्ट्री ओफ ब्रिटिस इंडिया, पब्लिश किया था, तो इन्होंने पब्लिश किया था, 1817 में, कौन से येर मे history का जो periodization किया था वो क्या है यह widely accept किया गया है widely accepted है इसलिए इसका importance हो जाता है अच्छा इन्होंने periodization किया कैसे था इन्होंने periodization किया था तीन parts में किसमें किसमें Hindu, Muslim और British में अपने Indian history को इन्होंने periodize किया है बढ़ते हैं अगले question की तरह अगला question है question number 15 क्या कह रहा है the ISSF Junior World Cup 2022 was held in तो ISSF Junior World Cup 2022 कहां हुआ था यह हुआ था जर्मनी में कहां हुआ था यह जर्मनी में हुआ था अपना option 1 जो है इसका correct answer है अब ISSF के अगर बात किया जा तो इसका full form क्या है इसका full form है international shooting sports federation क्या इंटरनेशनल shooting sports federation अब यह बात कि आई-स-स-फ World Cup 2023 तो यह कहां हुआ यह हुआ यह हुआ बाकू अजर्मनी में थिक आई-स-स-फ का headquarter कहां है अगर headquarter की बात कि जाए-स-स-फ का तो यह है म्यूनिक जर्मनी में कहां म्यूनिक जर्मनी में बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ अगला कोशन है how many delegates attended the first session of Congress in 1885 तो यह पुराना कोशन है इसका answer है 72 delegates ने attend किया था Congress का पहला session अगर Congress की बात की जाए तो यह form कब हुआ है यह form 1885 में हुआ है कहां पे Bombay के एक college में इसकी पहली meeting हुई थी और इसके founder कौन है इसके founder है A.O. Hume कौन है A.O. Hume इसके founder है और इसका जो पहला president था first president कौन है first president है W.C. Bannerzy यह सब form हुआ है तो उस time voice right कौन रहा है उस time voice right था Lord Dufferin कौन था Lord Dufferin बढ़ते है अपने अगले question की तरफ question number 17 क्या कहरा effect of the industrial policy in 1956 on industries was तो industries पे जो 1956 में industrial policy आई थी उसका क्या प्रभाव रहा तो उसका प्रभाव यही था कि industries जो है वो diversify होने लगी ठीक है तो पहला answer है पहला option है इसका industries started to get diversity fired यह इसका correct answer है इससे फाइदा क्या क्या हुआ था जो industrial policy 1956 आई थी इससे जो rate of growth था वो accelerate हुआ था इसके key points क्या क्या थे तो यह क्या था कि जो rate of growth है उसको accelerate करने के लिए हुआ था और जो pace है industrialization की उसके speed up के लिए आया था यह heavy industries के development के लिए आया और जो public sector है उसके expansion का काम किया दूसरा इसने क्या किया जो disparities है income और wealth में उसको भी यह reduce किया था industrial policy 1956 बात किया जा अगर question number 18 की तो question number 18 क्या कहता है which of the following revolutionary groups members assassinated assistant superintendent of police john saunders in 1927 तो कौन सा group है जिसने john saunders को assassinate किया था तो यह group है हिंदुस्तान republican society हिंदुस्तान republican society that is option number 2 इसका correct answer है अगर बात किया जा हिंदुस्तान republican society की तो इसको form कौन किया था इसके forming member थे चंद्र सेखर आजाग कौन चंद्र सेखर आजाग भगत सिंग भगत सिंग सुखदेव और जेसी चैटर जी जोगेश चैटर जी यह इसके founders थे इनका नाम एक जगह और आता है कहां आता है जो central legislative assembly में central legislative assembly के bombing में भी हिंदुस्तान republican society का ही रो रहा यह हुआ कब था यह 1929 में हुआ था अपना अगला question है question number 19 what is the correct percentage by volume of various gases in earth's atmosphere तो यह अपने को बहुत junior class से ही पढ़ा जाता है कि क्या percentage है तो यह अपना option fourth इसका correct answer है क्या 78% nitrogen होता है 21% oxygen होता है 0.03% carbon dioxide होता है इसी में एक argon का भी content होता है वो कितना होता है 0.9% बढ़ते हमने अगले question की तरफ अगला question है question number 20 question number 20 क्या कह रहा है the Indian Antarctic Bill 2022 prohibits which of the following activities in Antarctica तो 2022 में जो Indian Antarctic विलाई थी उसमें कौसे activities को prohibit किया गया था nuclear explosion को prohibit किया गया है वहाँ पे जो भी non-sterile soil है ठीक है उनके introduction को prohibit किया गया है जो भी garbage है उसके discharge को भी prohibit किया गया है तो इसका option हो जाए option 2 अपना correct answer हो जाएगा अच्छा यह आया क्यों था Antarctic Environment Protection को support करने के लिए protection को support करने के लिए यह bill लाया गया था ठीक है question number 21 क्या कह रहा है In organic chemistry which of the following is an empirical rule used to predict the ratio selectivity of electrophilic addition reactions of alkynes and alkynes तो यह कौन सा rule है यह है Marko-Nikov's rule कौन सा है Marko-Nikov's rule option number 3 इसका correct answer है Question number 22 which crop does not require high rainfall and high temperature तो कौन सा ऐसा crop है जिसको ना तो ज्यादे rainfall की जरूरत है और ना ही ज्यादे temperature की तो यह अपना टाइल क्रॉप मतलब wide range of climatic conditions में यह grow कर सकता है अगला question है question number 23 क्या कह रहा है India's first Olympic values education program was launched in तो इंडिया का पहला Olympic value education program कहां launch हुआ था तो इंडिया का पहला Olympic value education program launch हुआ था उडिशा में ठीक है यह launch कब हुआ है यह recently launch हुआ है 2019 में ठीक है इसका काम क्या था कि जो Olympic education है ठीक है Olympic education है इसको inculcate करने के लिए किस में school going school going जो children's है उनमें Olympic education को inculcate करने के लिए यह program लाया गया था अपने papers में governor और cm का नाम इस्टेट की governor और cm का नाम भी important पड़ जाता है तो अगर उत्तरपदेश की बात की है तो उत्तरपदेश में कोई change नहीं है बताने की जरुरत नहीं है अभी recently चुना हुआ और change हुआ कहां पे उडिशा में तो उडिशा के नए cm कौन है उडिशा के नए cm है मूहन सिंग माजी यह उडिशा के cm है और यहां के रगवर दास यहां के governor है अगर बात की जाए हर्याना की तो हर्यान में यह भी चुना हुआ था और यहां के नए जो cm मने है वो कौन है नायब सिंघ, सैनी और यहां के जो गवर्नर है वो को न है? बंदारु, दत्तात्रे पंजाब का मालूमे में पंजाब के जो स्यअम है वो कोन है? भगबंतमान और यहां का गवर्नर कौन है यहां की गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित बढ़ते हम अपने अगले कोश्चन की तरफ अगला कोश्चन है कोश्चन नमट 24 यह क्या कह रहा है तो इसका अंसर क्या हो जाएगा Constitution option 1 ठीक है तो Indian citizen को duty है कि वो अपने Constitution को माने और उसकी रिस्पेक्ट करें उसके ideals की उसके institutions की रिस्पेक्ट करें यह Article 51 A कौन से Part में है अपने तो यह आता है Part 4 के Part A में पढ़ते हैं अगले कोश्चन की तरफ अगला कोश्चन कोश्चन में 25 इन विच अप दी फॉलोविंग स्टेट ऑफ इंडिया इस मानस बायोस्फियर रिजर्व लोकेटेड तो मानस बायोस्फियर रिजर्व कहां ल और दूसरा है दिबुरु कौन सा है दिबुरु दिबुरु साइक होवा ठीक है दिबुरु साइक होवा इसका एक दूसरा बायोस्फियर रिजर्व है और कुछ अगर बात कीजाए असम की तो असम का अभी चिफ मिनिस्टर कौन है असम के चिफ मिनिस्टर है हेमंद विश सर्मा यहां का गवर्नर कौन है यह है गुलाब चंद कटारिया गुलाब चंद कटारिया अगर बात की जाए मेघालया की तो मेघालया के मेघालया के सीम है कौन राड संग्मा और यहां का गवर्नर कौन है फागू चोहान मनीपुर की बात के है तो मनीपुर के जो CM है वो कौन है एन बिरेन सिंग कौन है एन बिरेन सिंग सियम और यहां का governor कौन है यहां का मनिपूर का governor है अनुशुया UK अनुशुया UK अगर बात किये त्रिपुरा की त्रिपुरा का CM कोन है त्रिपुरा का CM है मानिक सा कौन है मानिक सा CM और यहां के governor कौन है? इंदर सेन रेड़ी. कौन है? इंदर सेन रेड़ी. अपने इस पार्ट में इतना ही था. Thank you.